फिरोजबाद के थाना नसीरपूर के गाउं बलारपूर का है जहां पर देर राद दो लोगों ने एक 80 साल के बुज़र्ग को मैताप सिंग यादफ की गोली मार कर हत्या कर दी मौगे पर पहुँची पूलिस ने शवक को कबज मले कर पूस मार्टम के लिए जिला स्पताल के लिए भेजा है वहीं पूलिस हर पहलू से पूरे मामले के जौर्च परताल करही है वहीं परिजनों के तेहरीर के अधार पर मामला दर्ज कर लिया गया है बताईए जा रहा है कि मृतिक का पिशलिक कई मर्शों से गाउं के ही कुछ लोगों से प्रधानी चुनाव के चलते रंजिश्च लिया रही थी जिसके चलते इस पूरी घटना को अंज़ाम दिया गया फलहाल जाँच के बाद ही घटना का सही पहलू सामने आएगा वहीं पुलिस मामले का जल्द खुलासा करने की बाद भी कह रही है फिरोजबाद से अजिकुमार पांडे न्यूसमार इंडिया यह प्रकरण गाउं बलारपूर थाना नसीरपूर जनपद फिरोजबाद का है इसमें पुलिस को सूचना मिली कि एक महताब सिंग यादव उम्र करीब 85 वर्स के आस पास है दो लोगों के दौरा उनको गोली मार दी गई है उनकी मृत्ति हो गई है इस सूचना पर हमारी थाना नसीरपूर पुलिस बहुत अत्परता के साथ अत्काल रात में ही मौके पहुंची मौके से तमाम साक्षिक अठा किये मृत्तक महताब सिंग यादव की डेड़ बॉडी को पोस्मार्टम हेत मोर्चरी भिजवा दिया गया है पुलिस बल यहां मौके पर है जाँच परताल की जा रही है कुछ जो नाम आये हैं उनके हिरासत में लेने के लिए टीमे रवाना कर दी गई है जो तहरी मिलेगी उसके अनुसार और जो पुलिस की छान बीन में चीज़ें आएंगी किसी भी दोशी को कतरी बक्षा नहीं जायेगा और किसी भी निर्दोश का उत्पीडन नहीं किया जायेगा